हेलो दोस्तों कि यह बहुत चोटी किचेन है और हमने इसको बहुत अक्षे से सजाने का काम किया जैसे आप देखenyसकते इदर की तरफ हमने दो बास्किट दीं एक चोटी पलेट हें ॠ बं ५ दूसरा प्लाउले और उसकेसिता है जो कि यह हमारी ही इसमें वोक्तल और इधर की तरफ हमने बड़र यह इस तरीके से हमने नीचे से किया है और इधर की तरफ हमने कॉर्नर से ग्लाउजर सेट यह हमने सिंक किया एक बार ग्लाउजर खुल पर दिखाऊ करें इस तरीके से ग्लाउजर दिया कि यह बीच में आप देख होंगे उसी तरीके से चिम्नी दिया फिर देख़व आप देख सकते हैं कि उधर की तरफ हमने से टाल ऑर मीं इस तरीके से सेफ हैं हमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं बड़ी सिर्फ एक पल्ला उपड़ से चला दिया फिर हमने दूसरी तरफ चिमनी के राइट साइड में हमने ये पल्ला दे दिया और दोस्तों आपको इस किचन में चीज यूनिक दिखाई दे रही होगी कि थोड़ा की हमने इसके पल्ले 42 इंच के लिए हैं जो एकदम देखने में आदूनी लग रहे हैं तो दोस्तों फिर हमने ब फिर हमने ये कॉर्लर थरी के से यूज में लिया है कि आप इसमें अंदर के सिखान माइक दे की हैं और हमने फिर आप देख रहे हों करो एक कोलो एक बंद करो soft close कफजे लगाए है hydraulic कफजे है और दोस्तों फिर kitchen के ठीक बराबर में हमने इस अलमारी को बनाए यह आप इसमें कपड़ों के अलावा बरतन भी रखेशें इसमें हमने self डाल दिये जो कि यह 18-18 इंच के self है और नीचे की तरफ दो दराज नीचे की तरफ हमने दो दराज की है और फिर नीचे पल्ला कर दिया left side में हमने पल्ला किया उसमें दो self हैं अंदर की तरफ और इसमें एक self है और इसमें हमने उपर loft में पल्ले दिये है लोफ्ट का पलह जो दिया हो वो सौकर लगा दिया आप देखरे न दोस्तो हमने अंदर की तरफ लेख साइड की तरफ फाना इस साइड में है च्षोटे च्षोटे सेल्फ कर दिया है पार्टिसन करके और इधर की तरफ हमने 36 चौड़ी अलमारी करके इसमें हमने इस तरीके से खाने कर दिये और नीचे भी एक सेलों डाल दिया और बीच में तो ड्रॉर और यह उपर का एरिया जितना भी है यह सब हमने खबर किया है और दोस्तोस इसमें वाइट ग्रे सौरी एक ग्रे वाइट ग्रे है मतलम लइध ग्रे भी बोल सकते हैं और डार्क ग्रे माइका का उपियोग किया है यह हमारी किछन अलमारी कैसे लगी है यह आप हमें comment sectional बताएंगे फिर हम अगली वीडियो के साथ जल्दी मिलते हैं आप से नमस्कार